Hey guys, welcome back to ArtBox Studio. मेरा नाम है अमर और हर बार की तरह इस बार भी काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आया हूँ मैं। वैसे टाइटल और थंबनेल देख के तो आपको पता चल ही गया होगा कि आज की जो वीडियो है वो है typography के ऊपर, यानी कि अलग-अलग fonts के बारे में आज आपको सीखने मिलेगा। कहाँ से आप fonts ढूंढ सकते हो, कौन सा font कौन से प्रोजेक्ट के लिए इस्तेमाल करना चाहिए, ये सारी चीज़ें मैं आज आपको इस वीडियो में समझाने वाला हूँ। Fonts की क्या ज़रूरत सिर्फ ग्राफिक डिज़ाइनर्स को पड़ती है? I think हर एक बंदा जो टेक्स्ट के साथ काम करता है उनको font के बारे में पता होना उतना ही ज़रूरी है। भले ही आप कोई, अम, रिपोर्ट बना रहे हो, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बना रहे हो, या फिर ग्राफिक डिज़ाइन बना रहे हो, या फिर क्रिएटिव कुछ भी आप बना रहे होंगे, करेक्ट font यूज़ करना एक आपके जो डॉक्यूमेंट है उसको एक लेवल ऊपर लेके जाती है। तो मेरे साथ आखिर तक बने रहिए। आज की पूरी वीडियो में मैं यही आपको एक्सप्लेन करूंगा कि किस तरह से आपको अपने projects के लिए font चूज़ करना चाहिए। तो बिना किसी देरी के चलिए मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे इस छोटे से इंट्रो के बाद। Okay, so let's start the video. Uh, सबसे पहले font के बारे में, font को कैसे चूज़ करें, सबसे पहले आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आपकी ऑडियंस कौन है। भले आप कोई ग्राफिक डिज़ाइन बना रहे हो, आप वेबसाइट बना रहे हो, आप, अम, कोई डॉक्यूमेंट बना रहे हो, रिपोर्ट बना रहे हो, प्र-, प्रेजेंटेशन बना रहे हो, सबसे पहले ये सोचिए कि आपका जो ऑडियंस है वो कौन है। क्या वो कोई प्रोफेशनल लोग है, क्या वो, अ, अ बंच ऑफ लॉयर्स है, या फिर, अ, कॉलेज स्टूडेंट्स है, या फिर स्कूल जाने वाले छोटे बच्चे हैं, अ, you know, या फिर एकदम छोटे बच्चे हैं नर्सरी वाले। तो आपको ये बहुत क्लियर होना चाहिए कि आपकी ऑडियंस कौन है। क्या आपकी ऑडियंस मेल है, फीमेल है, you know, उनकी एज ग्रुप क्या है, उनका इंटरेस्ट क्या है। You know, um, काफ़ी, अम, काफ़ी बार you know हम लोग, um, कुछ टॉपिक को हटके कुछ बनाते हैं, you know, uh, like कुछ चीज़ बना लिया कॉस्मेटिक्स के लिए, कुछ चीज़ बना लिया गेमर्स के लिए, you know, तो उस तरह से हमें थोड़ा सा स्टडी कर लेना है पहले कि जो हम चीज़ बना रहे हैं तो हमारी ऑडियंस क्या, कौन होने वाली है। एक बार आपको ऑडियंस पता चल गई, उसके बाद आप डिसाइड कर पाओगे कि आपको जो font यूज़ करना है वो प्लेफुल होना चाहिए, सीरियस होना चाहिए, थोड़ा सोफिस्टिकेटेड होना चाहिए या लग्जरियस होना चाहिए। ठीक है, अगर आप, अम, देखोगे, अम, you know universities के वेबसाइट, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की देख लो या कोई भी, उनके fonts आपको देखेंगे थोड़े से सोफिस्टिकेटेड लगते हैं। ठीक है, एकदम प्लेफुल font नहीं होंगे, एकदम प्रॉपर font हो गए। वो आगे जाके मैं आपको बताऊंगा किस तरह के fonts होते हैं। लेकिन, अ, साथ ही में अगर आप कोई, अ, बच्चों की वेबसाइट देख लो, अ, प्लेफुल होंगे fonts, काफ़ी ज़्यादा कैजुअल होंगे। तो उस तरह से हमें डिसाइड करना है। तो सबसे पहले, अम, ऑडियंस डिसाइड करना है हमें, ठीक है। एक बार ऑडियंस डिसाइड कर ली, उसके बाद आप डिसाइड कर, एक बार ऑडियंस आपने जान ली, फिर उसके बाद आप डिसाइड कर पाओगे कि किस तरह का font आपको चूज़ करना है। नेक्स्ट, अब हम क्विकली देखेंगे कि कौन से अलग-अलग टाइप के fonts होते हैं। सबसे पहले तो ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है कि font कौन से कौन से अलग-अलग टाइप्स के होते हैं। एक बार वो पता चल गया, फिर हम डिसाइड कर पाएंगे कि कौन सी font category में हमको सर्च करना है। तो टाइप ऑफ fonts में तीन बेसिक टाइप्स है। सबसे पहले है serif, ठीक है। Serif fonts क्या होता है, कुछ जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो इस तरह के fonts होते हैं, यानी कि ये छोटे से ऐसे पॉइंटेड चीज़ें आप देख रहे हो जो अल्फ़ाबेट के स्टार्ट में और एंड में होंगे। जैसे यहाँ आर पे दिख रहा है आपको, आई में दिखेगा, एफ में दिखेगा, ठीक है। तो इस तरह के जो पॉइंटर्स होते हैं अल्फ़ाबेट के एंड में, उस तरह के fonts को कहा जाता है serif, ठीक है। नेक्स्ट टाइप जो है वो है san serif. सैन यानी कि विदाउट या फिर नॉन, ये एक आ, मेरे ख्याल से फ्रेंच वर्ड है। सैन मतलब नहीं, विदाउट। तो serif यानी कि आ, ये पॉइंटेड जो होते हैं वो, और san serif यानी कि विदाउट डिस serif, ठीक है। तो ये होता है san serif. San serif में आप देखोगे नॉर्मल है, मॉडर्न लुकिंग fonts होते हैं, क्लीन होते हैं, उनके अल्फ़ाबेट के स्टार्ट या एंड में किसी भी टाइप की serif नहीं होगे, एकदम प्रॉपर डिसेंट font होते हैं, ठीक है। ये दो मेन categories है। उसके बाद एक थर्ड category भी है जिसको कहा जाता है कि स्क्रिप्ट। ये मोस्टली हैंड रिटन होते हैं, ठीक है। हैंड रिटन या डेकोरेटिव टाइप के जो fonts होते हैं उसको वो स्क्रिप्ट category में आता है। तो बेसिकली मेजरली ये तीन तरह के fonts होते हैं, serif, sans serif और स्क्रिप्ट। अब आप जब अलग-अलग websites देखोगे तो उसमें अपने ही नाम दे दिए उन्होंने, ठीक है। जैसे कि हैंड रिटन हो गया, डेकोरेटिव हो गया, या फिर राउंडेड हो गया। राउंडेड में fonts जो होते हैं वो एकदम राउंड राउंड होते हैं उस तरह के। तो लोगों ने आगे जाके अपने तरीके से नाम दे दे, लेकिन मेजर तीन टाइप के category यही है, serif, sans serif और स्क्रिप्ट। एक और आखिरी category है मेजर, आखिरी नहीं बोलूँगा, categories तो बहुत सारी है, लेकिन मेजर category एक और आती है जिसको बोलते हैं स्लैब serif, ठीक है। तो serif तो पता था आपको कि पॉइंटर्स होते थे, पॉइंटेड पॉइंट्स होते थे अल्फ़ाबेट के स्टार्ट और एंड में। यहाँ पे आप देखोगे कि पॉइंटेड नहीं होते, लेकिन ऐसे स्लैब टाइप के you know marks होते हैं स्टार्ट और एंड में अल्फ़ाबेट के, तो इसको कहा जाता है स्लैब serif. ये भी serif के जैसा ही होता है, लेकिन स्लैब्स होते हैं, इनको स्लैब्स एक्चुअली कहा जाता है। तो बस यही मेजरली categories है fonts के, ठीक है। अभी आप लोगों ने टाइप्स ऑफ fonts के बारे में जान लिया, ठीक है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा, कौन सी category के fonts कब यूज़ करने चाहिए, और उसके लिए मेरे पास एक आ, मैं अभी जो आपको देख रहे हो स्क्रीन पे वो एक ब्लॉग लिखा हुआ है डिजिटल सिनॉप्सिस के वेबसाइट पे। ये काफ़ी बढ़िया ब्लॉग लगा मुझे, इसलिए मुझे लगा कि आपके साथ शेयर करना चाहिए। यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो कि font के साइकोलॉजी के बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन किया है। मैं ये वाला पार्ट स्किप करके मेन पार्ट पे आपको लेके चलता हूँ। ये जो चार्ट है, ये चार्ट मुझे बहुत अमेजिंग लगा, इससे काफ़ी कुछ आपको सीखने मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि आप सेंटर पिक्चर से देख सकते हो कि कैसे font को यूज़ करके आप अपने टारगेट ऑडियंस की फीलिंग्स, इमोशंस और एसोसिएशंस को टारगेट कर सकते हो, ठीक है। यही पे ये सारे fonts उन्होंने बताया कि कब और कैसे यूज़ करना चाहिए। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं serif के साथ। Serif जैसे मैंने बताया आपको, ट्रेडिशन, रिस्पेक्टेबल, रिलायबल, कंफर्ट, ये सारे टारगेट चीज़ों को, ये सारे पॉइंटर्स को टारगेट करता है। तो जब भी आपको ये पॉइंटर्स को ध्यान में रखते हुए कोई font चूज़ करना है, तब आप serif font यूज़ कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स दिए, टाइम्स न्यू रोमन, किसको नहीं पता, सबको पता होगा टाइम्स न्यू रोमन, वो एक serif font है, ठीक है। फिर ट्रैजन है, जॉर्जिया इटैलिक है। तो ये सारे fonts आप कब यूज़ कर सकते हो, जब आपको इस तरह के पॉइंटर्स टारगेट करने होते हैं। नेक्स्ट चलते हैं सैन serif पे। सैन serif आप कब यूज़ कर सकते हो, जब आपको डिनोट करना होता है स्टेबिलिटी, ऑब्जेक्टिव, क्लीन, मॉडर्न, इस तरह का कुछ आपको अगर डिनोट करना है आपकी ऑडियंस को, तो उस वक्त आप सैन serif यूज़ कर सकते हो। आगे भी बहुत सारे स्क्रिप्ट की तरफ चलते, जो मैंने बताया था script hand written kind of, ये आपको कब यूज़ करना है, जब आपको एलिगेंस दिखाना हो अपने क्रिएटिव में, एफेक्शनेट दिखाना हो, क्रिएटिविटी दिखाना हो, ठीक है, उस वक्त आप स्क्रिप्ट वाले fonts जो है वो यूज़ कर सकते हो। Modern, modern again sans serif की तरह ही होते हैं, लेकिन उसको उन्होंने थोड़ा सा मॉडर्न, यानी कि जो रिसेंटली डेवलप्ड fonts है उनको उन्होंने मॉडर्न कैटेगरी में डाला है। तो वो कब यूज़ कर सकते हो आप, जब आपको कुछ स्ट्रॉन्ग बताना हो, प्रोग्रेसिव बताना हो, स्टाइलिश बताना हो, तो उस तरह, तो उस वक्त आप ऐसे fonts यूज़ कर सकते हो, जैसे फ्यूचुरा हो गया या फिर डी डॉट इटैलिक हो गया, सेंचुरी गॉथिक हो गया। तो इस तरह के fonts आप यूज़ कर सकते हो जब आपको स्ट्रॉन्ग, प्रोग्रेसिव, स्टाइलिश ये सारी चीज़ें डिनोट करने होते हैं। लास्ट पे चलेंगे डिस्प्ले। ऑब्वियसली जब फ्रेंडली कुछ करना है आपको, यूनिक कुछ करना है, एक्सप्रेसिव, अम्यूजिंग, तो उस वक्त आप डिस्प्ले टाइप के font यानी कि कूपर हो गया, वेलेंसिया हो गया, ठीक है, इस तरह के fonts या राउंडेड fonts होते हैं, तो तब आप डिस्प्ले टाइप के कैटेगरी के font आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और भी एक ब्लॉग काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आप पूरा पढ़िए अगर आपको fonts में और जानना है, या ताकि आ, मतलब ये यहाँ देखिए font मूड्स के बारे में भी एक्सप्लेन किया है। यहाँ पे स्लैब serif कब आपको क्या डिनोट करता है एक्चुअली हर एक कैटेगरी का font, तो वो प्रॉपरली यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है। ये पूरा मैं एक्सप्लेन नहीं करना करूँगा वरना वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, लेकिन आप प्रॉपरली इसे पढ़ सकते हो। इस ब्लॉग की जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर लूँगा आपके साथ।
और काफ़ी बढ़िया ब्लॉग है, अगर आपको पूरी तरह से समझना है font की साइकोलॉजी को तो आप इसको पढ़ सकते हो। ठीक है, तो अब font के बारे में तो आप अपने categories समझ ली, टाइप समझ लिए, उसके बारे में थोड़ी सी साइकोलॉजी भी समझ ली कि कब आपको किस तरह का category यूज़ करना है, ठीक है। लेकिन अब मुझे रिसोर्सेज कहाँ मिलेगी, कहाँ मुझे सारे font एक साथ मिलेंगे ताकि मैं चूज़ कर पाऊँगा। देखिए, आपके कंप्यूटर में जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं उसमें सारे fonts ऑलरेडी अवेलेबल नहीं होते, कुछ ही font जो उसमें ऑलरेडी बाय डिफ़ॉल्ट होते हैं वो अवेलेबल होते हैं। लेकिन उसके अलावा अगर आपको नए fonts चूज़ करने हैं तो उसके लिए आपको रिसोर्सेस की बहुत ज़रूरत पड़ेगी और यही फ्री रिसोर्सेस कहाँ पे मिलेंगे वो मैं आपको अब आगे बताने वाला हूँ। तो सबसे ईजीएस्ट रिसोर्स जो है वो है Google fonts. अपने ब्राउज़र में, अपने गूगल क्रोम में Google fonts टाइप कीजिए, पहली वेबसाइट आ जाएगी Google fonts, ठीक है। तो ये जो है ये fonts आप देख रहे हो वो Google fonts है। यहाँ पे सारे fonts आपको मिल जाएंगे, सिर्फ दिखेंगे नहीं, आप यहाँ से download भी कर सकते हो। सारे फ्री वाले fonts है, कुछ भी पे नहीं करना पड़ता आपको, ठीक है। तो ये सिंपल सा इंटरफेस है इस वेबसाइट का। यहाँ पे अगर आपको ऑलरेडी किसी font को सर्च कर रहे हो तो वो font का नाम आप यहाँ पे डाल सकते हो। यहाँ पे टाइप समथिंग लाइक, अगर समझो मुझे किसी एक पर्टिकुलर चीज़ के लिए font, टाइटल के लिए font ढूंढना है तो वो टाइटल एक्चुअली यहाँ पे लिख लो ताकि जो fonts है वो आपको उसके रिजल्ट्स दिखाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए रोबोटो है, पॉपिन्स है, बहुत सारे fonts आपको दिखाता है और आप देख भी सकते हो लाइव कि आपका जो टाइटल है वो किस तरह से दिखेगा, ठीक है। अगर इसमें आगे जाके आप और भी फिल्टर्स लगा सकते हो, जैसे कि categories, ठीक है। अगर ये देखिए जो मैंने categories एक्सप्लेन की थी मोर और लेस वही categories है। अगर आपको सिर्फ serif वाले fonts देखने हैं तो फिर आप उस तरह की फिल्टर्स लगा सकते हो। तो ये देखिए अब आपको सारे जो serif वाले fonts ही दिखाई देंगे, ठीक है। अगर आपको serif नहीं चाहिए, सिर्फ sans serif चाहिए तो ये देखिए अभी आपको सिर्फ sans serif वाले fonts दिखाई देंगे। तो इस तरह से आप इसमें फिल्टर्स भी लगा सकते हो। अगर कोई आपको, अगर जैसे मुझे ये पसंद आता है तो मैं इसको ओपन करके देख सकता हूँ। जब आप ओपन करोगे तो वो उसके उस font के बारे में पूरी डिटेल देगा आपको, हर एक हर एक अल्फ़ाबेट्स आपको बता देगा, उसके डिज़ाइनर के बारे में बताएगा कि उस डिज़ाइनर में क्या दिमाग में रख के ये font बनाया था, ठीक है। और काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। और यहाँ से ये जो download फैमिली है वहाँ से फाइनली आप इस font को download कर सकते हो, ठीक है। download करना बहुत ही आसान है, आप जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे download हो जाएगा। ये जिप फाइल में download होता है, आपको इसको एक्सप्लोर करना पड़ेगा, यानी कि अनजिप करना पड़ेगा। इसको मैं अगर अनजिप कर लेता हूँ, ठीक है, एक मिनट, इसको मैं अगर डबल क्लिक करता हूँ तो इसके अंदर एक font वाली फाइल होगी, ठीक है। आपको सिर्फ इसको डबल क्लिक करके, आ, यहाँ पे इंस्टॉल दिख रहा है, इंस्टॉल पे क्लिक करना होगा, वो इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। चलो वो भी करके दिखा देता हूँ मैं आपको। इंस्टॉल हो गया इंस्टॉल। अब आप अपना एम एस वर्ड ओपन कीजिए, इलस्ट्रेटर ओपन कीजिए, कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल, अ, ओपन कीजिए, उसके अंदर आपको ये वाला font ऑलरेडी दिख जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप, अम, इस तरह से आप डाउनलोड कर सकते हो और यूज़ कर सकते हो इस font को। ऐसे कित-, जितने चाहिए आपको उतने सारे के सारे fonts आप इसे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। फिल्टर्स को देखिए, और भी बहुत सारे फिल्टर्स है, जैसे कि font प्रॉपर्टी भी है। अम, नंबर ऑफ टाइल से यहाँ पे क्या, अम, एक्चुअली होता है, यानी कि एक font फैमिली, जैसे कि आपने देखा अब मैंने जो ये ओपन किया था, ठीक है, पॉपिंस ओपन करता हूँ मैं, और यहाँ पे देखिए डाउनलोड font फैमिली। फैमिली का मतलब क्या होता है, एक ही font में काफ़ी अलग-अलग तरीके के fonts होते हैं। यानी कि यहाँ पे देखिए ये पॉपिंस थिन है, यहाँ पे एक्स्ट्रा थिन है, ठीक है, एक्स्ट्रा लाइट है, लाइट है, रेगुलर है, मीडियम, सेमी बोल्ड है, बोल्ड है, ब्लैक है, ठीक है। तो एक ही font फैमिली के ये अलग-अलग टाइप्स होते हैं, ठीक है। अब जो पिछला वाला font मैंने डाउन, अ, जो मैंने ये ओपन किया था उसमें एक ही था, लेकिन अगर कुछ fonts होते हैं जिसमें पूरी की पूरी font फैमिली होती है तो वो font फैमिली भी पूरी तरह से आप इसमें डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो आई होप आपको ये Google fonts का इजीली सम, बहुत ही सिंपल सी वेबसाइट है, आपको जितने चाहिए उतने fonts आप डाउनलोड कर सकते हो, पूरी तरह से फ्री है। नेक्स्ट जो वेबसाइट है वो भी Google fonts की तरह ही है, ठीक है, Adobe fonts, ठीक है। इसको Adobe fonts आप जैसे देख रहे हो उसकी वेबसाइट ओपन है। आ, ये थोड़ी सी मतलब यहाँ पे सिर्फ नॉर्मल fonts नहीं दिखाते, लेकिन इसका इंस्पिरेशन के लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। जैसे कि देखिए प्रॉपरली font कैसे दिखेंगे आपको अलग-अलग, अम, सिचुएशन में, तो प्रॉपर, अ, वो दिखाई देता है आपको। लेकिन अगर आपको इंस्पिरेशन लेना है, आपको देखना है कि ये font सिर्फ font नहीं, लेकिन इसको अगर मैं एक क्रिएटिव में डालूंगा तो कैसे दिखेगा, तो उसके लिए आप ये वेबसाइट देख सकते हो। यहाँ पे आप अगर ब्राउज ऑल fonts करोगे तो सिमिलरली Google fonts की तरह ही ये पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे और भी बहुत सारे categories है, कैलीग्राफी है, क्लीन है, ज्योमेट्रिक है, आर्ट डेको है, राउंडेड है, फ्रेंडली, लग्जरी, फ्यूचरिस्टिक, काफ़ी सारे मार्कर्स वगैरह, काफ़ी सारे बहुत सारे अलग-अलग fonts है, एंड न्यूमरस fonts है। उसके फैमिली आप देख सकते हो। जैसे, अ, एक op-, ये बेली अगर font मुझे ओपन करना है, उसकी व्यू फैमिली देखूंगा मैं तो प्रॉपरली आपको पता चल जाएगा। उसमें भी देखिए categories है, ठीक है, सेम वही है Google fonts की तरह ही है। आप भी इसमें अगर आ, आप चाहो तो आप अपना, अपना खुद का, अम, you know statement भी डाल सकते हो ताकि आपको दिखे कि आपका जो टाइटल है वो कैसे दिखता है इस font में, ठीक है। और बस यही है। एडोबी से आप शायद डाउनलोड नहीं कर पाओगे क्योंकि इसमें आपको लॉगिन करना पड़ता है और कुछ font जो होते हैं उसमें पेड होते हैं। Google fonts में ऐसा नहीं है, Google fonts में सारे के सारे फ्री है, लेकिन इसमें आप, अ, शायद बाय करना पड़ेगा आपको अगर कुछ प्रीमियम fonts होंगे तो, कुछ ही fonts फ्री होंगे। तो उस केस में एटलीस्ट आप इस वेबसाइट को इंस्पिरेशन की तरह यूज़ कर सकते हो, you know अगर आपको देखने हैं कौन से अलग-अलग fonts है, क्योंकि इसके fonts बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा categories भी है। तो यहाँ से font को देख लीजिए और गूगल में जाके चेक कीजिए कि किसी और, अ, websites पे ये fonts फ्रीली अवेलेबल है, तो वहाँ पे जाके आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन एज ए इंस्पिरेशन आप गूगल और Adobe fonts ये दोनों भी websites यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ये तो हो गए कि आप कहाँ से font ढूंढ सकते हो। अब नेक्स्ट मैं बताऊंगा आपको कि आप डाउनलोड कहाँ से कर सकते हो। गूगल से तो आप डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन कुछ fonts है जो गूगल में भी नहीं है, ठीक है, तो वो आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो आप गूगल पे अगर डालोगे free font download तो वहाँ पे बहुत सारी websites है, लेकिन कुछ जेन्युइन वेबसाइट है जिनके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले है ये जो DaFont, DaFont जो वेबसाइट है, आ, काफ़ी जेन्युइन वेबसाइट है, बहुत सारे ग्राफिक डिज़ाइनर्स इसको यूज़ करते हैं। इसमें भी काफ़ी सारे fonts है, categories दिए गए हैं fonts के, फैंसी, फॉरेन, टेक्नो, गॉथिक, काफ़ी सारे। आप इसे एक्सप्लोर कीजिए थोड़ा। और अगर आपको कोई, जैसे ये, ये देख रहे हो आप ओवर the rainbow, कुछ अलग ही font है, ठीक है, तो इस तरह के अगर आपको कुछ fonts चाहिए आप सीधा यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। काफ़ी सारे इसमें भी फ्री, अ, fonts अवेलेबल है, वो आप जाके डाउनलोड कर सकते हो। सेकंड जो font, अ, सेकंड जो वेबसाइट मैं आपको रेफ़र करूँगा वो है 1001 free fonts, ठीक है। ये भी अमेजिंग वेबसाइट है। अगेन काफ़ी सारे, अ, जो ग्राफिक डिज़ाइनर्स है वो इस वेबसाइट को भी फॉलो करते हैं। यहाँ पे देखिए A to Z like alphabetically काफ़ी सारे, अ, fonts यहाँ पे दिए गए हैं। गूगल और एडोबी से भी, अ, गूगल से तो डेफिनेटली ज़्यादा fonts है और इसके भी काफ़ी सारे फ्री, अ, है, तो यहाँ पे आप जाके डाउनलोड कर सकते हो। तो बेसिकली मैं खुद अपने पर्पस के लिए DaFont और 1001 free fonts ये दो ही वेबसाइट यूज़ करता हूँ। आगे भी बहुत सारे websites हैं आप चेकआउट कर सकते हो, लेकिन ये दो मुझे जेन्युइन लगते हैं इसलिए मैं आपको रिफ़र कर सकता हूँ, ठीक है। ओके, तो यहाँ तक, यहाँ तक ही था हमारा वीडियो। जो जेन्युइनली fonts के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी लेने चाहते थे वो इस वीडियो को यहीं पे स्टॉप कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आप में से कोई ग्राफिक डिज़ाइनर्स है या फिर fonts के बारे में और ज़्यादा जानना चाहते हैं डीपली, वो ही इसके आगे की वीडियो देख सकते हैं।
बाकी बेसिक चीज़ों की जानकारी fonts के बारे में यहाँ तक आपको दी गई है। मैंने आपको font के categories के बारे में बताया, गूगल और Adobe fonts के बारे में बताया, उसके बाद रिसोर्सेज के बारे में बताया कि कहाँ से आप फ्री में fonts download कर सकते हो, ठीक है। यहाँ तक आप एंड कर सकते हो वीडियो, लेकिन अगर आपको और जानना है fonts के बारे में तो आप इसकी आगे की वीडियो कंटिन्यू कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट जो अब मैं आपको बताने वाला हूँ वो है चार ऐसी websites बताऊंगा जहाँ से आप अपने fonts के लिए इंस्पिरेशन ढूंढ सकते हो, ठीक है। या फिर अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनर्स हो और आपको fonts लगते हैं लाइक अलग-अलग क्रिएटिव्स बनाने के लिए और आपको समझ में नहीं आता कि कहाँ से font ढूंढे, तो ये चार websites आपको बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाले हैं। ये चार websites आपको दिखाएंगे अलग-अलग fonts, सिर्फ fonts की लिस्ट नहीं बताएंगे, इनफैक्ट वो font अप्लाई करके बताएंगे क्रिएटिव पे, और आप इनमें से इंस्पिरेशन ले सकते हो, ठीक है। अब ये इसके आगे जो मैं websites बताऊंगा ये सारे हाई क्वालिटी प्रीमियम fonts है, तो ये सारे fonts फ्री नहीं होंगे। इसलिए मैंने कहा कि स्पेशली ग्राफिक डिज़ाइनर जो एक्चुअल में पेड projects कर रहे हैं किसी के लिए और वो अफोर्ड कर सकते हैं प्रीमियम fonts खरीदना, तो उनके लिए ये websites बहुत ही बेटर होने वाली है इंस्पिरेशन ढूंढने के लिए। सबसे पहली जो वेबसाइट मैं यहाँ पे बताऊंगा वो है font इन यूज़। यहाँ पे देखिए अलग-अलग टाइप के fonts सिर्फ दिख, आपको मतलब सिर्फ font दिखाई नहीं देंगे, लेकिन एक्चुअल में क्रिएटिव पे कैसे दिख रहे हैं। जैसे कि ये देखिए यहाँ पे आप एक ऑरेंज कलर का क्रिएटिव देख सकते हो। और यहाँ पे ना बेस्ट चीज़ मुझे ये लगती है इस वेबसाइट की कि यहाँ पे font पेयरिंग करके बताते हैं। देखिए आप ऐसा ज़रूरी नहीं है कि एक ही font की ज़रूरत पड़ेगी आपको, एक से ज़्यादा fonts की ज़रूरत आपको हमेशा पड़ेगी। अगर आप चाहते हैं कि दो एक से ज़्यादा fonts का पेयरिंग करके अपना क्रिएटिव को और एक अच्छा लुक दे, उस वक्त आपको एक से ज़्यादा fonts की ज़रूरत पड़ेगी। लाइक आप अपना टाइटल जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो, ये जो येलो वाला है इस पे मैं माउस नहीं लेके जाऊँगा। इनफैक्ट अगर आप माउस लेके जाता हूँ तो वो होवर में चला जाता है। एक मिनट में आपको एक अच्छा एग्जाम्पल बताता हूँ, ठीक है। अब जैसे ये वाला है, ठीक है, अब यहाँ पे आप देख सकते हो इस क्रिएटिव में टोटल तीन font यूज़ किए उन्होंने, तो ये तीनों font के बारे में इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है। तो इस तरह से font पेयरिंग पेयरिंग की जाती है, ठीक है। तो वो बहुत अच्छी चीज़ लगती है मुझे इस वेबसाइट की, जहाँ पे यहाँ पे देखिए इन्होंने तीन font की पेयरिंग की हुई है, ठीक है। तो कोशिश कीजिए कि दो या तीन font को ही पेयर कीजिए, ज़्यादा fonts अपने क्रिएटिव में मत इंक्लूड कीजिए, वो बहुत ही शैबी लगेगा, अच्छा नहीं लगेगा आपके क्रिएटिव में। ज़्यादा से ज़्यादा दो या फिर तीन, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे जैसे कि आ, उन्होंने यूज़ किया है तीन, ये ये जो एनाबेलम पोस्टर आप देख रहे हो यहाँ पे देखिए तीन अलग-अलग font यूज़ की है। तो यहाँ से सिर्फ आपको इंस्पिरेशन fonts के बारे में नहीं मिलती, लेकिन आप कैसे दो कौन से font एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं, उसकी जानकारी आपको इस वेबसाइट से मिल जाती है। तो आप एक्सप्लोर कीजिए इसको, काफ़ी सारे बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं यहाँ पे। नेक्स्ट जो वेबसाइट बताने वाला हूँ आपको वो है you work for them. Similar website है, यहाँ से भी आपको काफ़ी सारा इंस्पिरेशन मिलेगा। जैसे ये देखिए, एक्चुअल मॉकअप्स, मॉकअप्स नहीं बोल सकते उसको, लेकिन एक्चुअल क्रिएटिव्स पे ये लोग यूज़ करके बताते हैं, तो आपको ज़्यादा आइडिया आ जाएगी कि ये font आपके लिए बेटर है या नहीं, ठीक है। जैसे ये देखिए यहाँ पे अगर मैं इसको ओपन करता हूँ तो प्रॉपरली उस प्रोजेक्ट के बारे में थोड़ा सा आइडिया आपको मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे वो बताएंगे कि कौन सा fonts उन्होंने यूज़ किया है, ये देखिए। तो काफ़ी सारा बहुत ही इंटरेस्टिंग वेबसाइट्स है ये सारे के सारे, काफ़ी सारे you know international graphic designers के वर्क आपको देखने मिलते हैं यहाँ पे, तो वो एक बहुत अच्छी चीज़ है। थर्ड वेबसाइट के पास चलते हैं, ये है fonts in the wild. Again similar thing, यहाँ पे free fonts भी है, एक category है जिसको आप यूज़ कर सकते हो। Google fonts है, Adobe fonts है, अगेन वही categories जो मैंने आपको पहले एक्सप्लेन की। uh, ये भी काफ़ी बढ़िया है अगर आप इसे चेकआउट करते हो। मैं आपको एक ओपन करके दिखा देता हूँ, ठीक है। जैसे ये वेबसाइट है तो उन वेबसाइट में इन्होंने ये font गिलरॉय font जो है और free font है जो कि आप यूज़ कर सकते हो। तो ये आप इसको देख के आप एनालाइज कर सकते हो कि मुझे भी अगर इस तरह की वेबसाइट बनानी है तो क्या मैं ये font यूज़ कर सकता हूँ। तो बहुत ही बढ़िया चीज़ है ये इंस्पिरेशन के लिए। आप इसको जितना एक्सप्लोर करोगे उतना आपको अलग अलग fonts के बारे में जानकारी मिलती जाएगी। एक आखिरी वेबसाइट है जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, वो है टाइप वुल्फ, ठीक है। तो यहाँ पे भी सेम चीज़ है, काफ़ी सारे क्रिएटिव्स है। किसी भी क्रिएटिव को आप ओपन करके देखिए तो आपको पता चलेगा उसके बारे में और बताएंगे। जैसे कि यहाँ देखिए, यहाँ इन्होंने एक दो तीन तीन fonts को कंबाइन करके ये इन्होंने बनाया ये क्रिएटिव, ठीक है। तो तीनों भी fonts आपको इजीली अवेलेबल है download करने के लिए। फ्री है तो फ्री में अवेलेबल हो जाएगा, पेड है तो पेड में अवेलेबल हो जाएगा। तो ये चार websites है जिसको आप यूज़ कर सकते हो एज एन इंस्पिरेशन fonts ढूंढने के लिए। तो I hope आप ये चारों websites को नोट डाउन करके रखिए और इंस्पिरेशन के लिए यूज़ कीजिए। तो I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग चीज़ें fonts के बारे में आपको समझ में आ गई होगी। बस इसी तरह से इंटरेस्टिंग fonts यूज़ करते जाइए अपने projects में और अपने ऑडियंस को इम्प्रेस करते रहिए। विद that said, अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो, अगर आपको कुछ नया सीखने मिला हो तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नीचे वो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे प्रेस कर दीजिए। साथ ही में बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरे सारे नए वीडियोस के बारे में आपको हमेशा नोटिफिकेशन मिलती रहे। साथ ही में आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हो, नीचे कहीं पे स्क्रीन पे मेरा इंस्टाग्राम का हैंडल मेंशन कर दूंगा। इंस्टाग्राम पे काफ़ी सारे नए अपडेट्स मैं डालते रहता हूँ। So that was it guys, see you until the next video, till then take care.